Hello everyone, कैसे हैं आप लोग। आज हम जो बात करने वाले हैं वो दो इम्पोर्टेंट टॉपिक की बात करने वाले हैं। First retail direct scheme and the second one is integrated ombudsman scheme. Both the scheme are issued by Reserve Bank of India, that is apex bank of India. सबसे पहले मैं बात करता हूं किसकी, retail direct scheme की। एक शॉर्ट में अगर समझाऊं retail direct scheme क्या है, ये एक स्कीम है जो बहुत दिन से आरबीआई ने वेटिंग के अंदर डाली हुई थी। अब क्या है, इस स्कीम के अंदर क्या हो पाएगा कि जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर है, यानी कि जो इंडिविजुअल है, वो directly through one portal investment कर पाएगा government securities के अंदर। This is layman definition. The second is integrated ombudsman scheme. इसको हम इतना ब्रीफ में डिस्कस नहीं करेंगे। सिंपल क्या है कि earlier there three different scheme, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या किया, उनको एक में अमलगमेट कर दिया। Now means one nation one ombudsman scheme. जो आपकी कस्टमर कंप्लेंट रहती है, जो ग्रीवेंसेस रहते हैं, उनको रिजोल्व जो करती है स्कीम, वो ombudsman scheme के अंदर आता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जितनी भी बैंक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है उससे रिलेटिंग जो आपकी प्रॉब्लम रहती है, कंप्लेंट रहती है, तो उसका रेजोल्यूशन जो होता है वो इंटीग्रेटेड ombudsman scheme के अंदर होगा। हम बात करते हैं अब retail direct scheme की। आखिर retail direct scheme क्या है? जब retail direct scheme क्या है कि अगर हमें किसी भी government securities के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है, government securities क्या क्या हो सकती है। फर्स्ट is वो ट्रेजरी बिल्स हो सकता है, सोवरेन गवर्नमेंट बॉन्ड जो बॉन्ड होते हैं वो हो सकता है, स्टेट डेवलपमेंट लोन्स हो सकते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की डेटेड सिक्योरिटीज हो सकती है। अगर हमको उनको उनमें इन्वेस्टमेंट करना है तो अब क्या है, एक सिंगल पोर्टल बनाया है, that is R B I retail direct dot com. उस पर जाके आप क्या कर सकते हो, अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो, जिसे gilt account कहा जाता है, गिल्ट सिक्योरिटीज अकाउंट। गवर्नमेंट का सिक्योरिटी अकाउंट है, that is for gilt securities account. और इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जो ये अकाउंट रहेगा इसके लिए आपको कुछ चीजें रिक्वायरमेंट होगी। ये सिर्फ जो इंडियन नेशनल है उनके लिए अकाउंट रहेगा। इसका जो ओपनिंग का प्रोसेस होगा वो भी हम डिस्कस करेंगे।